तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि किस तरीके से आप एक gmail account को डिलीट कर सकते हैं, मतलब गूगल अकाउंट को, gmail account बोलो या फिर गूगल अकाउंट बोलो, सेम चीज़ है, आप उसे किस तरीके से आप डिलीट कर सकते हैं। ये चीज़ इसीलिए बताना पड़ रहा है क्योंकि पहले का जो ऑप्शन था, पहले का जो फीचर्स था, वो सारे का सारे फीचर्स जो कि अलग हो चुका है, मतलब टाइम टू टाइम जो कि अपडेट होते जा रहे हैं। अब हमें समझ नहीं आ रहा है कि हम किस तरीके से अपना gmail account को डिलीट करें, मतलब जहां फीचर्स दिया गया था वहां पर फीचर्स है ही नहीं। तो मैं आप लोगों को बहुत इजीली दिखा देता हूं कि किस तरीके से आप एक gmail account को डिलीट कर सकते हैं। पता नहीं आप क्यों gmail account को डिलीट करना चाहते हैं, हो सके तो आपको मोबाइल में ज़्यादा gmail account हो गए होंगे या फिर कोई दिक्कत है जिसका कारण आप अपना gmail account को डिलीट करना चाहते हैं। तो आज मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि किस तरीके से आप एक gmail account को डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आप लोगों को सीधा लेके चलता हूं अपने मोबाइल में और मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कैसे हो सकता है ये।
तो एक gmail account को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको जीमेल को ओपन करना है। ओपन करने से आपके सामने कुछ इस तरीके से आता है। यहाँ पर आपको जितने सारे नोटिफिकेशन है, जितना भी मेल आया है आपको यहाँ पर शो होता है। यहाँ पर जो आप कोने में लोगो वाला ऑप्शन देख रहे हैं इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको वो सारे जीमेल्स यहाँ पर आपका आ जाएंगे जितने सारे आपने जीमेल क्रिएट करके रखे हैं। आप जिस जीमेल को डिलीट करना चाहते हैं, जिस मेल को, जिस गूगल अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं उस अकाउंट को लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिया है। अब करने के बाद फिर से आपको लोगो पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं मैनेज योर google account, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक चीज़ जो कि आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, आपका जिस gmail account को आप डिलीट करना चाहते हैं उस gmail account का पासवर्ड आपको कम से कम पता होना ही चाहिए। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो आप gmail account delete नहीं कर सकते हैं। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो उसे आप फॉरवर्ड करके आप रीसेट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर आना है। आने के बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन आता है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन की जगह आपको पहले डिलीट करने का ऑप्शन दिया गया था, बट आपको नीचे में जाएंगे तो यहाँ पर कहीं पर भी आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पर आप पासवर्ड यहाँ पर चेक कर सकते हैं, आपका जीमेल का जो पासवर्ड है। फिर भी उससे पहले आपको ये चीज़ पता होना चाहिए आपका जीमेल का पासवर्ड, नहीं तो आप इसे ओपन नहीं कर सकते। फिर आपको यहाँ पर डाटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे में आना है, ठीक है। अब नीचे में आएंगे, यहाँ पर आने के बाद एक ऑप्शन देख सकते हैं डाउनलोड योर डाटा। अगर आपने इस जीमेल को डिलीट करना चाहते हैं लेकिन इस जीमेल के अंदर जितने सारे डाटा हैं उस चीज़ को अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसमें क्लिक करके आप जो है कि वो सारे डाटा को आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ब्राउज़र में लेके जाएगा, किसी भी ब्राउज़र से उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपने करना चाहते हैं तो। फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है डिलीट ए गूगल सर्विस। आप मत सोचो कि यही वो ऑप्शन है कि जहाँ पर हम अपना gmail account को डिलीट कर सकते हैं, ये नहीं। इस पर क्लिक करेंगे तो आपने इस जीमेल में, मतलब इस जीमेल के थ्रू आपने जितने सारे Social media को यूज करके रखे हैं या फिर किसी भी साइट को यूज किए हैं मतलब इस्तेमाल किए हैं, वो सारे चीज़ आपको यहाँ पर प्रोवाइड करके मतलब दिखाया जाएगा कि डिलीट ए गूगल सर्विस आपने इस जीमेल के थ्रू कितने सारे चीज़ें को यहाँ पर एक्सेप्ट किया था। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर में ऐप्स एंड सर्विसेज, कैलेंडर में इसको मैंने दे के रखा है अलाउ, उसके बाद यूट्यूब में अलाउ दे के रखे है, बस उसमें और कुछ नहीं है। अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो आपको नीचे में आना है। नीचे में आने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं डिलीट योर google account, इस पर आपको टैप करना है। जैसे कि मैं आपको पहले ही बताया था कि आप जिस जीमेल को डिलीट करना चाहते हैं उस जीमेल का पासवर्ड आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको करने क्या है, उस जीमेल का पासवर्ड आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड दे देता हूँ। मैंने यहाँ पर पासवर्ड दे दिया है। नेक्स्ट में क्लिक करना है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। फिर से आपको वही चीज़ यहाँ पर शो करा देता है, जैसे कि डाउनलोड योर डाटा। फिर से आपको कहता है अगर आपने गलती कर दिया है तो फिर से आप डाउनलोड कर सकते हैं अपना डाटा को। जीमेल को मतलब जो कि जिस भी जीमेल, जितना भी जीमेल आया है वो सारे जीमेल को आप ले सकते हैं। यूट्यूब को भी आप डिलीट कर सकते हैं, कैलेंडर वगैरह है जहाँ पर आपने ये चीज़ को अलाउ करके रखे है। फिर भी अगर आप इस जीमेल को डिलीट करना ही चाहते हैं तो आपको यहाँ पर येस में क्लिक करना है, फिर से इसको भी येस में क्लिक करना है। जैसे कि नीचे वाला में देख सकते हैं, yes I want to permanently delete this Google account and all its data, मतलब डिलीट करना चाहता हूँ, ये तो अकाउंट भी डिलीट करना चाहता हूँ, साथों साथ मैं सारे डाटा को भी डिलीट करना चाहता हूँ। तो आपको यहाँ पर फिर डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप डिलीट अकाउंट पर क्लिक करेंगे ये जो है कि डिलीट हो जाएगा। तो देखो यहाँ पर जो कि प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुका है, ऊपर में देख सकते हैं, और ये जब भी कंप्लीट हो जाएगा तो आपका gmail account delete हो जाएगा।
तो मैं आप लोगों को ये चीज़ तो दिखा दिया कि आप बहुत इजीली किस तरीके से अपना gmail account को डिलीट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए या फिर इन्फॉर्मेशन अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, और चैनल में अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख देना, क्योंकि आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। क्योंकि ऐसे बहुत सारा कंटेंट जो कि मेरे चैनल पर है, आप एक बार चेकआउट करके देख सकते हैं, आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा सकता है आपको। तो फिर मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।